नमस्कार, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है career Couch with Shubhankar पर। दोस्तों, आज 23 अप्रैल 2022 को हम लोगों ने एक, एक अलग ही आउट ऑफ द बॉक्स एक अवार्ड सिस्टम आज हम लोग सामने लाए, जिसमें, अ, हमारी एक कोशिश रही कि जितने कॉलेज के प्रिंसिपल्स हैं, schools के प्रिंसिपल्स हैं, उनको हम लोग आज ऑनर करें, उनकी हम यहाँ पे सम्मान करें। ये पूरा कार्यक्रम जो आयोजन रहा, इसमें कई प्रकार, कई अलग-अलग स्कूलों से, कई दूर दराज के कॉलेजों से अध्यापक, प्रधानाचार्य लोग शामिल हुए। आज मुझे एक बात की बड़ी खुशी है कि शिक्षक जो हैं वो कहीं ना कहीं जब सम्मानित होते हैं तो शिक्षा का उत्थान होता है, शिक्षा बढ़ता है। मैं वाकई आशा करता हूं कि इस प्रकार के जो प्रयोग हैं, इस प्रकार के जो सम्मान समारोह हैं, ये और होने चाहिए। और मुझे लगता है कि जैसे ओपी जिंदल और कई और एलजी कंपनी, इस तरीके से कई ऐसे आयोजक एक साथ आके मिले और साथ में आके हम लोगों ने एक ऐसा आयोजन किया जो कि आज मैरियट, अ, फेयरफील्ड होटल lucknow में ये पूरा, अ, प्रोग्राम यहाँ पे कार्यक्रम चल रहा है। इसमें डीसीपी रुचिता चौधरी जी भी मौजूद रहीं, इसमें ओपी जिंदल के प्रिंसिपल डायरेक्टर मौजूद रहे, यहाँ अभी थोड़ी देर पहले जगदीश गांधी जी भी आए थे। तो दोस्तों, ये सारा आयोजन मुख्यतः सिर्फ इस वजह से है कि कहीं ना कहीं शिक्षा का प्रचार प्रसार और अच्छे से हो सके, और यही कोशिश Prime TV एवं career काउच की भी है। दोस्तों, जब इस प्रकार के बड़े-बड़े कार्यक्रम होते हैं तो बात जरूर होती है आयोजकों की। आयोजक अगर अपनी तरफ से अगर वो फोकस्ड हुए, उनको पता है कि वो किस विषय में, आखिर उनका उद्देश्य क्या है, तो कोई भी कार्यक्रम वो अनसक्सेसफुल नहीं हो सकता, वो हमेशा ही अपनी तरफ से सफल होगा। आज ये कार्यक्रम एक बहुत सफल कार्यक्रम के तौर पर देखा जा रहा है। इन्हीं में जो आयोजकों की जो श्रृंखला है, काफ़ी आयोजक हैं इसमें से, उनमें से एक आयोजक हैं Career Couch Guru. आइए हम बात करते हैं Career Couch Guru के मैनेजिंग पार्टनर जो कि kanpur सेंटर को पूरा देख रहे हैं, उनसे बात करते हैं कि आखिर इस आयोजन के पीछे उद्देश्य क्या था। अ, सुरेश सचान साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अपना ही चैनल है Prime TV और करियर काउच, अब आप उसमें शामिल है। Career Couch Guru आप kanpur में ला रहे हैं, काफ़ी बड़ा इंस्टीट्यूट वहाँ पे बन रहा है। तो हमने सुना है कि वहाँ पे आप मीडिया से जुड़े हुए कोर्सेस ला रहे हैं, कई नए कोर्सेस को आप इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये जो कार्यक्रम था, इसके पीछे क्या उद्देश्य सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ प्रधानाचार्यों का सम्मान था कि और भी कोई उद्देश्य था इसके पीछे?
Career Couch Guru का ये जो प्लेटफार्म है, हम लोग ऐसे छात्र छात्राओं के लिए और ऐसे अभिभावकों के लिए ला रहे हैं जो दिशा भ्रमित हैं, अर्थात जो ऐसा जानते हैं कि हम इस क्षेत्र में सफल नहीं हो सकते हैं, किंतु उसकी वो तैयारी करते हैं। अभिभावकों को भी उससे कष्ट होता है और विद्यार्थियों का समय टूटता है। तो Career Couch Guru के माध्यम से शुभांकर जी इस कार्यक्रम को बहुत अच्छी तरह से संचालित कर रहे हैं और lucknow में ये लॉन्च भी हो चुका है और अन्य शहरों में भी लॉन्च हो चुका है। kanpur में हम चित्रा ग्रुप के प्रबंधक हैं और हम लोग जो है Career Couch Guru का प्लेटफार्म kanpur में ला रहे हैं और क-, काउच गुरु के साथ साथ हम लोग जो है, ए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से ऐसे छात्र छात्राओं को जो इस फील्ड में आना चाहते हैं एक बहुत बड़ा प्लेटफार्म तैयार कर रहे हैं, जिसके माध्यम से हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बच्चों को भी भविष्य दिखाएंगे। इसके साथ साथ ग्रेटर नोएडा में आने वाली फिल्म सिटी के आधार पर हम लोग, ए, फिल्म सिटी से संबंधित कार्यक्रम लाने वाले हैं। खेल कूद के माध्यम से हमारे यहाँ पर, ए, तमाम एकेडमी चल रही हैं। तो हम लोगों का उद्देश्य है कि सामान्य शिक्षा के साथ साथ हम लोग वो तमाम ऐसी शिक्षाएं दें जिसमें विद्यार्थी बहुत अच्छे हैं किंतु उनको प्लेटफार्म नहीं मिल पा रहे हैं। Career Couch Guru उन विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा प्लेटफार्म होगा जो एक दूसरे के सहारे तो चले जाते हैं, उनको मालूम है कि हम इस फील्ड में सफल नहीं होंगे, हम इस फील्ड में तैयारी नहीं कर सकेंगे। लास्ट को परिणाम वही आता है जो नहीं आना चाहिए, उससे अभिभावकों का पैसा भी बर्बाद होता है और विद्यार्थियों का समय भी बर्बाद होता है। Career Couch Guru काउंसलिंग के माध्यम से ऐसे छात्र छात्राओं को एक प्लेटफार्म देगा जिससे उनको उस फील्ड में तैयारी करने का मौका दिया जाएगा जिस फील्ड में वो ज़्यादा से ज़्यादा सफल हो सकते हैं। आज का जो कार्यक्रम था प्रधानाचार्यों को सम्मानित करने का, सम्मान सदैव प्रोत्साहन के लिए किया जाता है और सभी जगह से बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजों के प्रधानाचार्य आए। वैसे तो वो सम्मान पाने के अधिकारी भी हैं और सम्मान पाते रहते हैं, किंतु Career Couch Guru के माध्यम से हम लोग उनको इसलिए सम्मानित कर रहे हैं कि ऐसे छात्र छात्राओं को जो, जो दिग्भ्रमित हैं उनको दिग्भ्रमित न होने दें और Career Couch Guru के माध्यम से उनको एक बढ़िया प्लेटफॉर्म दें जिससे कि उनका जीवन सफल हो सके। जय हिंद, जय भारत।
तो अब मेरे साथ हैं superintendent of police Ruchita Chaudhary ma'am. Ruchita ji हमारे साथ बहुत दिनों से जुड़ी हुई हैं। आपने इनका एक एपिसोड देखा होगा जिसमें इन्होंने महिला सशक्तिकरण के ऊपर एक पूरा एपिसोड किया था। आज ये शिक्षा सम्मान समारोह में हमारे साथ यहाँ पे शामिल हुई हैं। शिक्षा गौरव सम्मान जो हम लोग आज यहाँ पे ओपी जिंदल और career pathways along with Prime TV और Career Couch Guru हम लोग यहाँ पे एक हमने ऑर्गेनाइज किया, जहाँ पे तमाम प्रिंसिपल्स आए, 200 से ऊपर प्रिंसिपल्स हैं और आज रुचिता मैम ने उन लोगों को सम्मान किया। आइए पूछते हैं उनको इस कार्यक्रम में शामिल होकर कैसा लगा। मैम, पहले तो बहुत बहुत स्वागत। Career Couch Guru और career काउच तो अब आपके लिए परमानेंट प्लेटफॉर्म है, आप हमारी परमानेंट गेस्ट हैं। तो फिर से मैं पूछूंगा जो मैं आपसे हमेशा पूछता हूँ, कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा Career Couch के प्रोग्राम में आके। Teachers are the teachers are the persons who make a people, uh, common man to educated man. And uh, being a student of uh, mm, so many subjects, I faced so many teachers. But teachers were at a time, they were coming a single teacher and the students. This time, so many teachers, I was just speechless. If I'll have to speak, what to speak? Because teachers, I have that much of respect for teachers. Ki we don't teach, we can't teach them. We have to listen them. That's why I was very much overwhelmed, uh, being a part of this, uh, ceremony and function and uh, honoring the teacher, it's a pleasure for me.
जिन लोगों को हमने यहाँ पे सम्मानित किया, अ, शिक्षा गौरव सम्मान, देखते देखते कहीं ना कहीं देश शिक्षित हो रहा है। आज शिक्षा जो है हर तरफ, हर एक कोने में फैल रहा है। कहीं ना कहीं मैम आपको नहीं लगता अभी भी कुछ एक ऐसी जगह कमी रह जा रही है, ये जो क्राइम बढ़ता जा रहा है, जो समाज में जो कमियां जो रह जा रही हैं, क्राइम तभी बढ़ता है मैम जहाँ शिक्षा की कमी होती है। शिक्षा एक पूर्ण शिक्षा की तरफ कैसे बढ़े, जो होलसम education कहते हैं, उसमें हम लोग कहाँ पीछे रह जा रहे हैं?
आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है जो मुझे हिट करता है हमेशा। जब भी ऐसे किसी प्रोग्राम में जाना होता है तो मुझे बड़ा ही मतलब just for sake of speech लोग स्पीच देते हैं। Education doesn't mean bookish knowledge and all the time हमारे जो जितने भी डिस्कशंस होते हैं बुक बेस्ड होते हैं, knowledge based, it is not holistic. आपका अप्रोच ऐसा होना चाहिए कि जिसमें education, जैसा कि हम जब आए तो उस समय एक स्पीकर बोल रहे थे, अ, उनका कहना था whole, it is not only book knowledge, it is a physical knowledge, health wise, socializing you, family values, national values, सभी चीज़ें education में आनी चाहिए, ना कि ओनली बुक्स आपने पढ़ ली, होमवर्क मिल गया, क्लास वर्क मिल गया and you done it and you pass the class, that doesn't mean. अगर कोई स्टूडेंट किसी क्लास में फेल भी होता है एंड उसके पास other than books other knowledge is there, I feel कि that is the education, that is the educated person, and teachers must think for, uh, personality development, not only bookish knowledge.
Thank you ma'am. ये थी हमारे साथ आज की chief guest doctor, I am sorry, ये थी हमारे साथ आज की chief guest SP Ruchita Chaudhary ma'am. Thank you Ruchita ma'am. बार बार हम आपको ऐसे ही याद करते रहेंगे, हमारे हर प्रोग्राम में आप शरीक होते रहिएगा, ऐसी हमारी कामना भी है और ऐसी हमारी आशा भी है आपसे।
आपकी आशाओं पर मैं पूरे खरे उतरने का प्रयास करूंगी और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर मुझे इस जगह आने का अवसर मिला। आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करके बहुत अच्छा लगता है। Thank you.
Thank you ma'am, thank you. तो हमारे साथ बने हुए हैं डॉक्टर संजीव पी साहनी साहब, ये principal director OP Jindal university से हैं। तो आइए पूछते हैं आज का ये जो कार्यक्रम रहा उसके पीछे मेन उद्देश्य क्या है। सर,
Uh, मैं बहुत ही खुश हुआ when I came to know that, uh, Teachers are being honored, because it is also a great honor for all of us that when teachers are being honored, because teachers are the one who builds nation. So, you know, I'm very, first of all, my compliments, and I'm very happy that there is a program where most of the best teachers and the principals are being honored. Two, we also talked about how to raise your children. The major issue is that parents wants that their children are the product of the schools, which is absolutely wrong. I want to give a message to all the parents that their personality, their behavior is already built in the first 0 to 7 years of age. और almost 85% जो मेरी पर्सनालिटी है या आपकी पर्सनालिटी है वो 0 to 7 years of age में बन चुकी है। अब उसको चेंज करना बहुत मुश्किल है, टीचर उसको चेंज नहीं कर सकता। इसलिए सबसे पहली चीज है माँ और बाप दोनों को बच्चे की परवरिश पे ध्यान देना चाहिए। दो, परवरिश का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ प्यार करना है। तीन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि बच्चे को डिसीजन मेकिंग एबिलिटीज सिखानी है ताकि वो अपने लिए देखे कि मेरे लिए क्या चीज ठीक है और क्या मेरे को चेंज करना है।
सर, आप एक जाने माने साइकोलॉजिस्ट भी हैं। आपने अभी तक जो अंदर भी मैं आपको सुन रहा था, आपने पेरेंटिंग के ऊपर बहुत खूबसूरती से कही। आपने एक समय के बारे में बात बताई कि बच्चे जो 6 से 8 बजे सुबह जो पढ़ाई करते हैं उसका रिटेंशन जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, सबसे अधिक होता है। ये क्या साइंटिफिकली प्रूवन है? लेकिन जो बच्चों की अभी जो आदत बनी हुई है देर रात तक पढ़ना, हाँ आजकल ज़्यादातर बच्चे जो है नाइट स्टडी ज़्यादा पसंद करते हैं, तो क्या वो उनके लिए ज़्यादा हानिकारक है?
हानिकारक नहीं है, पर उसका इफेक्ट कम मिलेगा उसको। उनके लिए फायदेमंद चीज क्या है? मैं ये नहीं कहता कि उनको 6 बजे उठना चाहिए। यदि 8 बजे उठे हैं तो जो पहले 2 घंटे हैं उसमें जो रिटेंशन लेवल है वो अप टू 80% रहेगा और फिर वो आस्ते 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 घटता जाएगा। उनको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी यदि वो रात को पढ़ते हैं। पर यदि कुछ बच्चे रात को ही पढ़ते हैं तो उसका तरीका बड़ा सिंपल है कि शाम को 4 से 5 या 5 से 6 या 6 से 7 सो लें, उसके बाद उठें, नहाकर फिर बैठें। पर आपको सोने के साथ आपको खाने के लिए भी, यदि आप फ्राइड फूड खाएंगे, यदि आप ज़्यादा मीठा खाएंगे, यदि आप ज़्यादा तला मला और ये, ये जो रेड मीट टाइप चीज़ें होती हैं ये खाएंगे तो आपको सुस्ती ज़्यादा आएगी, आप ड्राउजी होंगे, आप लेज़ी होंगे। तो जो हमारे मेमोरी है वो इतना एक्टिवली काम नहीं करेगी। इसलिए ये ज़रूरी है कि ये नहीं, तीसरी एक और चीज़ मैं बताऊंगा हाइड्रेशन के ऊपर, कि जो लगातार पानी पीते हैं उनका एकेडमिक अचीवमेंट अच्छा होता है। लेकिन ये एक चीज़ मैं बताऊं, ये कोई मैं नई चीज़ नहीं बता रहा, ये ऑलरेडी लोगों ने रिसर्च करी हुई है, हम दोबारा रिसर्च करके इन चीज़ों के बारे में बता रहे हैं। पर मैं आपको एक सिंपल चीज़ बताना चाहता हूं कि यदि माँ-बाप या टीचर्स बच्चों को ये वाली सलाह देंगे और वो प्रैक्टिस करेंगे, आप देखेंगे सक्सेस हंड्रेड परसेंट होगा।
सर, अभी बिल्कुल इंटरमीडिएट के एग्जाम्स चल रहे हैं, अभी कुछ बोर्ड्स अभी शुरुआत भी होने वाली हैं, उन बच्चों के लिए आपका क्या संदेश है? समय बहुत कम है और प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा है।
आपका प्रश्न इतना अच्छा है और मैं एक ही ऐसी चीज़ बताऊंगा जो हर बच्चे को इतनी बढ़िया लगेगी। यदि आपके पास आज के दिन से तीस दिन पड़े हैं, आप क्या करिए कि हर एक जो सब्जेक्ट है, जैसे मान लीजिए केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, या इंग्लिश है, या सोशल स्टडीज, जो भी है, उसको आप उसके की पॉइंट्स एक पेज पे लिखिए, सिर्फ एक पेज पे, जैसे ए फोर साइज होता है, की पॉइंट सारे लिख दीजिए, चैप्टर वन, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री, जैसे छः या सात चैप्टर आ रहे होंगे क्योंकि ये टर्म टू है, बट गया है। तो उसके आप रोज सुबह उठ के एक मिनट उसको ग्लांस करिए, शाम को एक मिनट ग्लांस करिए। मैं सिर्फ आपसे दो मिनट मांग रहा हूं एक सब्जेक्ट के। और जब वो तीस दिन पे पहुंचेगा तो वो जो उसका पेपर है उसका इम्प्रिंट उसके सबकॉन्शियस माइंड पे चले जाएगा। तो जब वो पेपर, फोटो मेमोरी एब्सोल्युटली, जब वो, अ, उसको देखेगा, अ, प-, जब एग्जाम पेपर पे लिखने लगेगा, वो सारा का सारा पेपर उसके सामने होगा और वो सारा उसको फिर एक्सपैंड करके लिखेगा, उसके मार्क्स हंड्रेड परसेंट बढ़िया आएंगे।
बहुत बढ़िया सर। सर लास्ट में एक बहुत अहम सवाल ये है कि ओपी जिंदल यूनिवर्सिटी की जो पेडागॉगी है, या आप किस तरीके से ओपी जिंदल को आप दूसरे यूनिवर्सिटी से अलग देखेंगे?
आ, सबसे बड़ी बात है कि आपने इतना बढ़िया प्रश्न किया कि पेडागॉजी ही मेन चीज़ है, पढ़ाया कैसे जा रहा है। हम क्लासरूम में कम और बाहर ज़्यादा पढ़ाते हैं, हम प्रोजेक्ट्स और असाइनमेंट्स के थ्रू ज़्यादा पढ़ाते हैं, हम टेक्स्ट बुक्स के थ्रू नहीं पढ़ाते हैं। हम ये चाहते हैं और हम एनकरेज करते हैं कि बच्चा ज़्यादा पढ़ाए। आजकल वो ज़माना चले गया कि टीचर आता था और पढ़ाकर जाता था। आजकल बच्चे ही बारी-बारी क्लास में पढ़ाते हैं। जो टीचर है वो सिर्फ you know, अ, फैसिलिटेट करता है कि हाँ भाई, अ, तुम लोग ये यहाँ पे गलत थे या यहाँ गलत थे, पर ये बच्चों को, आजकल के बच्चे ही टीचर हैं और ये एक हमने नई प्रथा शुरू करी है। दूसरा, हम ये क्लासरूम टीचिंग पे विश्वास नहीं करते हैं, हम स्लाइड्स पे विश्वास नहीं करते हैं, हम कहीं पे भी बैठ के बच्चों के डे टू डे जो रूटीन के साथ रिलेट करके, ताकि बच्चा रिलेट कर सके कि मैं यदि इस काम पे गया या मैं एक लॉयर बना या मैं एक साइकोलॉजिस्ट बना, तो what all other things I can have to work on, and accordingly हम उनको ट्रेन कराते हैं।
Thank you so much sir, आपने टाइम दिया हम लोग को। Thank you so much.
Thank you very much. So nice.
So with me, I have Tuhina ma'am and Lakhvir ma'am. So ma'am, what is your, how is your experience for today?
Today experience was really very nice, and, uh, Doctor Sahani, what he told us regarding the upcoming with the students and how to treat them, it is really very nice. And even in my opinion, in Indian methodology system and the teaching system, it's already given. If we are following the new thesis, it's just sufficient enough as a me, as a principal, to develop a child, a personality. Because study any can, anyone can do, but if you develop a personality, then definitely all work will done.
Definitely, ma'am. How about you?
Yeah, it's, uh, almost a similar, uh, feel I also have. See, psychology plays a very, very important role in anyone's life. So whether it is principal or the parents or the teachers or, the, of course, the child. So it always plays a significant role in developing the multitasking part of an individual. So it was no doubt, I've in fact taken his, uh, personal, uh, number so that I can be in touch with him for the workshops and the trainings which we have later on.
Thank you so much for joining us. Thank you. <laughs>
So now I have with me Professor Dr. Srijit SG, who is Professor and Executive Dean from OP Jindal Law School. Sir, very welcome to careercouchwithshubhankar. And, uh, how was the program today, sir?
Uh, it was great, and I consider that as a true honor that I got an opportunity to speak to the heads of the leading schools in lucknow.
Right. So one thing I'd like to ask, coming down to lucknow, I hope this was your first visit, I guess.
This is my fourth visit to lucknow.
Your fourth visit to lucknow. Okay, so you're much familiar with lucknow and stuff, right?
Have you been to Aminabad and other areas as well? You heard about Tunde Kebab and rest?
Uh, I've heard about that, but all my trips were official trips, uh, primarily in connection with the recruitments from IIM Lucknow uh, and also for conferences.
I hope this is not your first time to Lucknow.
No, certainly this is my fourth trip to Lucknow.
So you're much familiar with, uh, Tunde Kebab and rest of the cuisine that we have over here, the Awadhi cuisine.
Well, the Lucknow I know is more through uh, movies and uh, what I've heard about Lucknow from others, and also through the historical books, but the, physic the physical experience of Lucknow is very limited.
<laughs> Okay, okay. Anyways, so I'd like to know that, uh, you met a number of principals over here from various colleges when, whom actually OP Jindal has honored over here. They were the main sponsors for, uh, Shiksha Gaurav Samman. So, sir, Shiksha Gaurav Samman, how does it actually relate to the legal study that you're actually parting over there?
Well, e-, everything is a sort of education, uh, but with, particularly with regard to law, I would say that law is not just a discipline which can be educated. Law is also a way of life. Uh, like other disciplines definitely will give us a worldview, a view to, uh, look at the world, but law will not only give you a worldview, law will also teach you how to lead a meaningful life in the world. In that sense, law is not just a discipline, but also, uh, the, the, the directives which show us the right ways of, right ways of living.
So, sir, law courses have now become a trend, you know. A lot of law colleges all around, right? It said that if you throw a stone, it might fall on a law college at. So now the thing is that, sir, how is doing law from OP Jindal different from doing law from any other college or university?
So the success of every law school, I would say, depends on, uh, three major factors. Number one, faculty members. Second, international collaborations. And third, uh, internships and placements. Faculty members, as the saying goes, to be the best, you should learn from the best. So the first thing every aspiring candidate to study in a law school should look at is that who are the faculty members teaching you? Uh, not just the credentials of the faculty members, but also their research and publications, because research and publication is nothing but the self-expression of a faculty member. Only a faculty member who has advanced knowledge can self-express themselves. So number one, faculty. Number two, international collaborations, which actually gives the students an intercultural experience, which is quite essential in the global world which we live. And third, internships and placements. Uh, internships, it gives you a context to apply the knowledge you gain in the law school. And placements, it's not a job, but placement is actually an opportunity for you to participate in the social production. So these three combined factors make a law school special, and Jindal has focused on all the three.
Very well put up, sir. So are you, uh, just honoring the CLAT scores or you have your own entrance exams as well?
Uh, Uh, as the name goes, Jindal Global Law School, we have adopted a global entrance, uh, test, which is actually the law school admission test, the LSAT. LSAT in
So you have your own admission test over there. So, so what I'd like to know is that, uh, what about the fee structure? What about the rest of the support that the university is offering?
Well, Jindal Global, uh, Law School, uh, for the LLB program, it, uh, charges a tuition fee of 5.5 lakhs, uh, per year. Uh, this is in addition to the hostel and other facilities. But Jindal Global Law School also offers numerous scholarships for students to study, uh, to support their education. But that said, scholarship is not just all about, uh, money. Scholarship also is also a merit. So Jindal Global Law School charges a fee, uh, as per the global standards, but it also imparts global education to its students.
Having said that, sir, I'm sorry, but the fees that you said, that actually keeps the normal student quite away. What about the poor students who are coming from the rural areas and other? Do you have anything to support them as well?
Absolutely, there are merit-based scholarships available in Jindal Global Law School, and, uh, the initial scholarship will be awarded primarily based on how the student perform in the law school admissions test, based on which the students are given. There are numerous scholarships like Naveen Jindal, uh, scholarship, Sh-, uh, Shalu Jindal scholarship, Sa-, uh, Savitri Jindal scholarship, Haryana State Domicile scholarship, and numerous such scholarships to support these students.
Okay, so that's well said. I think, uh, the Jindal University is trying its own lot to do for the law aspirants. I hope that more law aspirants actually go to Jindal's and we have a new sector of lawyers all over in India to support our legal system to make it more strong. Thank you. Thank you, sir.
तो हाँ, हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस समय रवि प्रकाश सर, जो कि बाबा गुरुकुल एकेडमी बाराबंकी के प्रिंसिपल हैं एंड सीबीएसई सिटी कोऑर्डिनेटर भी है। तो सर, आज आपको सम्मानित किया गया है, आपको Inspire India और career काउच का ये मुहिम कैसा लगा, कुछ हमें इस बारे में बताइए।
मैम बहुत ही अच्छा रहा है ये प्रोग्राम। इससे पहले भी मैं career पाथवेज के प्रोग्राम अटेंड कर चुका हूँ और यहाँ जो भी स्पीकर्स आए हैं, जो भी, अ, काउंसलर्स रहे हैं, अ, बहुत ही इंस्पायरिंग रहे हैं यहाँ के काउंसलर्स। और, अ, इससे पहले भी मैंने ये प्रोग्राम अटेंड किया था। As it is stated Inspire India, then really they are, uh, following that, uh, word and they are inspiring the India. And whereas Career Pathways is concerned, they are really counseling the students, parents and teachers as well, uh, at several times. So I have realized personally that, uh, they have, uh, counseled teachers how to, uh, give the best in education.
Yes, definitely sir, because अभी बोर्ड्स फाइनल बोर्ड्स अभी बिल्कुल सर पे है, तो आई थिंक स्टूडेंट्स को और प्रिंसिपल्स को भी बहुत सारी मोटिवेशन की ज़रूरत है। तो आई थिंक career काउच का भी यही मुहिम रहा कि हम लोग आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम आपके सपोर्ट में आए और आपके साथ खड़े हुए।
I am very much thankful, uh, to Career Cou-, uh, Couch and, uh, Inspire India that during this, uh, examination, uh, peak of examination time and, uh, uh, during pandemic also, you people kept on, uh, calling us and inspiring us, motivating us, supporting us, uh, giving us moral support. So I am always thankful to Career Couch and Inspire India.
Thank you so much for coming to our show.
Thank you.
हमारे इतने सारे जो यहाँ पे गेस्ट मौजूद हैं, उसमें से कुछ हमारे बहुत ही प्रोमिनेंट गेस्ट जिन्होंने आज इस सभा को जो है, इस महफिल को वाकई खुशनुमा कर दिया, उसमें से हैं, अ, स्वामी आशकानंद जी महाराज, जो कि, अ, पहले, अ, सांसद रह चुके हैं, दो बार सांसद थे शायद स्वामी जी। और, अ, स्वामी जी अब बताएंगे कि यहाँ पे आके उनको कैसा लगा, ये जो प्रधानाचार्यों को जो हम लोगों ने यहाँ पे सम्मानित किया, शिक्षा गौरव सम्मान, इसके ऊपर इनका क्या विचार है, स्वामी जी से सुनते हैं।
आज इस कार्यक्रम को देख करके जो शिक्षा के प्राचार्य लोगों का कोने-कोने से आए हुए हैं, उनके सम्मान में जो प्रोग्राम किया गया है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मैं आपको बधाई देता हूं भट्टाचार्य जी को और सभी आद-, आगंतुक गणों को। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बात समाप्त कर रहा हूं।
तो अब हमारे साथ हैं डॉक्टर अमरनाथ राय साहब, जो कि जवाहर नवोदय विद्यालय रायबरेली के प्रधानाचार्य महोदय हैं। ये यहाँ पे उन सम्मानित प्रधानाचार्यों में से हैं जिनको वाकई हमें समारोह में बुला के वाकई खुद से गौरव बहुत महसूस होता है कि आपको गौरव, गौरवान्वित करके हम गौरव ज़्यादा महसूस कर रहे हैं, क्योंकि जवाहर नवोदय विद्यालय उन विद्यालयों में से है जहां उन गरीब बच्चों को बिल्कुल एक, एक अलग ही शिक्षा दी जा रही है, कोशिश की जा रही है कि मेन फ्रेम education जो है वाकई दूर दूर तक पहुंचे। तो सर, कैसा लगा इस समारोह में आके, और थोड़ा सा बताएं कि एक कंप्लीट education के माध्यम में आप क्या कमी देखते हैं अभी भारत में और क्या करना चाहिए?
बहुत अच्छा लगा और यहाँ पे आ करके विद्वानों के बीच में बैठ करके, जैसे डॉक्टर एस पी साहनी का गन मैंने सुना स्पीच और उन्होंने जो लेक्चर डिलीवर किया वास्तव में वो बहुत ही इफेक्टिव, प्रभावकारी था और यूजफुल था। और ऐसा लगा कि हम लोग एक रिफ्रेशर कोर्स अटेंड कर रहे हैं, जो हमारा ज्ञान है पहले से अर्जित तो है, लेकिन उसे पुनः जो है जीवित करने के लिए रिफ्रेश कर दिया गया। जैसे बटन आप कंप्यूटर में कहते हैं रिफ्रेश कर दो तो तुरंत जो है वो तेज गति से हो जाता है। वैसे ही हमारे साहनी जी ने जो लेक्चर दिया और जो उन्होंने बताया कि मैनेजमेंट का कोर वैल्यू जो है बताया कि how to deal the people. आप बहुत ज्ञानी हैं, वो ज़्यादा important नहीं है, लेकिन ये ज़्यादा important है कि how to deal the people. 80% success जो है, सफलता जो है वो इस पर निर्भर करता है कि आप बच्चे को कैसे डील करते हैं, बड़े को कैसे डील करते हैं, बूढ़े को कैसे डील कर सकते हैं और किस तरह से समाज में किसके साथ किस तरह से रिएक्ट करते हैं। अगर आप इन चीज़ों में निपुण हो गए, रिएक्ट करना, एक्ट करना और डिसीजन मेकिंग में आप अगर सफल होते चले गए तो आपका सफलता के परचम रोज रोज एक नया इतिहास लिखेंगे। क्योंकि एक कदम अगर आपका डिसीजन सही होता है तो आप निश्चित रूप से आगे बढ़ते हैं और उसके बहुत दूरगामी प्रभाव होते हैं आपके डिसीजन के। तो यहाँ पर वो चीज़ें मिली यहाँ पर, और मनोवैज्ञानिक विकास, बच्चों को कैसे डील करना है, इस बारे में भी उन्होंने प्रकाश डाला। मैं बहुत ध्यान से उनकी बातों को सुना और मुझे इतना अच्छा लगा कि आदमी जानता तो सब कुछ है, लेकिन उसे बिल्कुल जो है एक धागे में पिरो करके सजा के देना बहुत बड़ी बात है।
सही बात है, उसको सजा के नहीं देता, बिल्कुल सही बात।
और उन्होंने कहा कि जिससे मोती कहता है मैं अलग रहूंगा, और उनकी जिद थी कि हम सबको पिरो कर रखेंगे, सारे ज्ञान को, बुद्धजनों के जो कोर है, निचोड़ है, सार है education का, उसको उन्होंने रखने का प्रयास किया। मैं उनको बधाई देता हूं कि उन्होंने हमें एक अच्छा दिया और साथ ही साथ काफ़ी विद्वानों के मंडली में बैठने से भी मैं अपने आप को गर्वान्वित महसूस कर रहा था कि मुझे एक आज ऐसा फोरम मिला है आपके माध्यम से, शुभांकर जी के माध्यम से। मैं शुभांकर जी को स्पेशल thanks देना चाहता हूं कि आपके प्रभाव से और यह अवसर आप तक पहुंचने का परिचय तो था आपसे, लेकिन आपने आपके माध्यम से यहाँ मैं नहीं पहुंचा। एक्चुअली education के क्षेत्र में एक लंबा इतिहास बनाने वाले हमारे kanpur के प्रसिद्ध एजुकेशनिस्ट शिक्षाविद श्री सुरेश हाँ, हाँ, ये जो स-, सचान जी हैं उन्होंने ही हमें यहाँ तक पहुँचाने का श्रेय किया। अगर मैं उनके लिए, उनके लिए हमें धन्यवाद व्यक्त के लिए शब्द नहीं है कि इन ऐसे जगहों पर लाने का उनका जो उन्होंने हमें अवसर दिया, मैं हृदय से आभारी हूँ, कोटि कोटि उनको धन्यवाद देता हूँ। और भगवान करे कि आप इसी तरह का प्रोग्राम आगे भी आयोजित करते रहें और हम लोग भी उसमें अपना योगदान दे सकें, तो अपना सौभाग्य समझेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय शिक्षा विभाग।
धन्यवाद, धन्यवाद सर। तो हमारे साथ इस समय जावेद खान जी मौजूद हैं, जो कि एच एम पब्लिक स्कूल कन्नौज से आ रहे हैं। अ, जावेद जी, बहुत बहुत स्वागत है careercouchwithshubhankar पर। और ये जो पूरा जो कार्यक्रम आपने अभी आयोजन देखा, इसमें हम भी शरीक हुए और बहुत बहुत खुशी मुझे महसूस होती है जब आप जैसे प्रधानाचार्यों को यहाँ पे स्वागत करने का हम लोग को अवसर प्राप्त हुआ। सर, थोड़ा सा बताएँ अपने कॉलेज के बारे में और यहाँ पे आपको आशा के कैसा लगा, प्लीज़ इसके विषय में थोड़ा सा।
पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप सबको जो इतना वेल ऑर्गेनाइज प्रोग्राम किया आपने, और ऑल द ऑर्गेनाइजर ऑल्सो जिन्होंने इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाया। दूसरी चीज़ ये प्रिंसिपल होना, I think लोग कहते हैं प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल है। First you try to be a good human. ये पोस्ट वक्त की है और वक्त के साथ ख़त्म हो जाएँगी। एक अच्छा इंसान बन के रहिए, उससे अच्छी कोई पोस्ट नहीं है। आज ऊँचे हैं तो कल नीचे हैं। मैं I was a principal of Saint Bilal three months before, but currently I join in Kannauj. तो मैंने, मैं I am selected in six schools, but I have selected only one school in Kannauj, that is in rural area where the condition of the students are too bad, you can say teachers are not trained. फिर मैंने वो बाहर उठाया क्योंकि मुझे वहाँ के लोगों को शिक्षा देनी है, उन बच्चों को वो शिक्षा देनी है जो अभी तक की वो नहीं पाते, क्योंकि मैंने ऊँचा लेवल देख के नीचे पकड़ा, क्योंकि जब हम नीचे से वर्क करते हैं तो तभी ऊपर हम उठते हैं। तो सर इतना ही कहना चाहूँगा, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद। डॉक्टर साहब, careercouchwithshubhankar पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमने कोशिश की कि आपके इस कार्यक्रम को हम जितना प्रसारित कर सकते हैं उतना हम कर सकें। डॉक्टर साहब, ये जो पूरा जो कार्यक्रम था उसमें हम भी शरीक हुए आपके साथ, और कहीं ना कहीं आपने शिक्षा को जो गौरव, एक गौरवान्वित करने का जो ये पूरा कार्यक्रम बनाया, इसके पीछे अगर हम असल उद्देश्य देखें तो क्या था?
सर, लोगों ने इस समय कोरोना काल में टीचर्स ने और प्रिंसिपल ने बहुत मेहनत किया।
और सबको सम्मानित किया गया, सबको बोला गया कि आपने बहुत सराहनीय काम किया है। पर शिक्षक के लोगों को, शिक्षा के लोगों के लिए बहुत सराहनीय काम किया। टीचर्स जिनको नेट नहीं आता था, जिनको ऐप्स यूज़ करना नहीं आता था, उन्होंने बहुत काम किया, बहुत मेहनत किया इस अवार्ड को पाने के लिए। तो उन्हीं को किसी ना किसी तरीके से सराहने के लिए हम लोग ने अवार्ड किया कि शिक्षा के लोगों को कोरोना काल में जिन्होंने बहुत सारा काम किया है, उसको किसी ना किसी तरह से सम्मानित किया जाए, सराहना जाए।
डॉक्टर साहब एक चीज़ बताइएगा, ये ज़्यादातर जितने प्रिंसिपल्स थे आपने इन सबको इनवाइट किया, ये चारों तरफ से यहाँ पे आए, आपने शिक्षा गौरव सम्मान का पूरा आयोजन किया, ये पूरा कार्यक्रम करने में आपको क्या कठिनाई का सामना करना पड़ा? एक साथ इतने प्रधानाचार्यों को एक साथ लाना, तो ये एक्सपीरियंस कैसा था आपका?
सर, सबसे ज़्यादा हर प्रधानाचार्य अपने में यूनिक होता है। हर प्रधानाचार्य उसी जगह जाता है जहाँ पे उसको सम्मान मिलती है। और मैंने इस पंद्रह सालों में लोगों के साथ बहुत ही अच्छा रिश्ता बनाया है। अगर मैंने बुलाया, सारे लोग मेरे पास आए, जिसके लिए मैं उनके तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। परेशानी तो ऐसा कुछ नहीं पड़ा क्योंकि सब लोग ने समय दिया, सब अपने लिए आए। पर हाँ, ज़रूर सबसे मुलाकात करना, सबको एक जगह एकत्रित करने में जो परेशानी होती है वो हर ऑर्गेनाइजर्स को करनी पड़ती है, वो हमको भी करना पड़ा।
डॉक्टर साहब एक बहुत ज़रूरी प्रश्न, अ, मैंने जितना कार्यक्रम देखा और इस पर से इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सब सीबीएसई से रिलेटेड प्रिंसिपल्स थे, तो आईसीएसई के प्रिंसिपल और UP बोर्ड के प्रिंसिपल्स ने क्या गुनाह किया था?
सर, ऐसा कुछ नहीं है, आईसीएसई के सीबीएसई के भी थे। और क्योंकि आज एक और प्रोग्राम था जहाँ पे उन लोग को जाना था डायसिस का, तो जिसके कारण लोग वहाँ मूव किए। और आरपी सिंह सर जो सीबीएसई के थे वो आज हमारे मुख्य अतिथि थे, तो इसीलिए सीबीएसई के प्रिंसिपल आपको ज़्यादा दिखे। ऐसा नहीं है, UP बोर्ड के भी थे और आईसीएसई के भी प्रिंसिपल्स मौजूद थे।
जी, तो अ, ये जो जैसे इस तरीके से कार्यक्रम आप पूरे साल भर शायद ऐसे कार्यक्रम आप आयोजन करते रहते हैं, तो पूरे साल सिर्फ शिक्षा का सम्मान होता चला जाता है, इसमें कुछ और भी आप कुछ नया करते हैं? छात्रों से रिलेटेड कोई कार्यक्रम, उस पर आप क्या करते हैं?
सर, हम लोग छात्रों से रिलेटेड भी कार्यक्रम करते हैं, टीचर्स रिलेटेड भी कार्यक्रम करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट अवार्ड है वो टीचर्स को सम्मानित करने के लिए अवार्ड है। बात इसका उद्देश्य सिर्फ इतना है कि टीचर्स को एक प्लेटफॉर्म में लाना और प्रिंसिपल्स को एक प्लेटफॉर्म में लाके कुछ हब ऑफ learning करने का, सिर्फ यही उद्देश्य, ये एक नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जाता है।
जी, आपने बहुत सही कहा कि नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म क्रिएट किया जाता है। अ, कई मैनेजर्स, कई प्रिंसिपल्स यहाँ पे यहाँ पे हाजिर हुए। अ, मैं एक चीज़ जानना चाहूँगा, अ, इसमें education डिपार्टमेंट का कोई सपोर्ट या आगे आने में कोई ऐसा कोई सपोर्ट आपको मिलता है?
सर, ऐसा कुछ नहीं है, education डिपार्टमेंट का भी सपोर्ट रहता है। आज बहुत सारे ऑफिशियल्स आने वाले थे लेकिन कुछ कारणवश वो नहीं पहुंच पाए। हमें हर डिपार्टमेंट का सपोर्ट इसमें मिलता रहता है।
बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपने बहुत अच्छे अच्छा कार्यक्रम आपने यहाँ पे प्रस्तुत किया और मैं वाकई आपके साथ पूरी टीम को जो आपने अपना एक फाउंडेशन यहाँ पे क्रिएट किया है, जिसको आपने innovation India, if I am not wrong, sorry Inspire India, तो आपने ये जो Inspire India फाउंडेशन और उसकी जो पूरी टीम ने जो काम किया, वाकई काबिल तारीफ़ है। आप ऐसे ही अच्छे से कार्यक्रम करते रहें, ऐसे हमारी कामना है। तो, तो जैसा कि आज आपने देखा, शिक्षा गौरव सम्मान, शिक्षा गौरव सम्मान शिक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए ये कार्यक्रम बहुत ज़रूरी था। प्रधानाचार्यों को एक छत के नीचे लाना, कई शहरों से प्रधानाचार्य लोग यहाँ तक आए, उनका शेड्यूल अपने आप में बहुत बिजी होता है, उसके बावजूद समय निकाल के आना, एक कार्यक्रम को सफल बनाना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। जब भी हम किसी कार्यक्रम की सफलता की बात करते हैं तो बात होती है आयोजकों की। एक अच्छा आयोजक किसी भी कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए हर वो चीज़ करने के लिए तैयार रहता है जो उस कार्यक्रम के लिए आवश्यक हो। इस कार्यक्रम के आयोजकों में जो प्रमुख जो रहे डॉक्टर अभिजीत बनर्जी, आप अपने आप में career काउंसलर हैं, कई स्कूलों से जुड़े हुए हैं, कई शिक्षा संस्थाओं से जुड़े हुए हैं। ये पेरेंट काउंसलिंग करते हैं, स्टूडेंट काउंसलिंग करते हैं और देखा जाए तो education की दुनिया में ये lucknow से एक जाने माने नाम है। तो मुझे बहुत खुशी होती है कि Prime TV आज इस कार्यक्रम का एक हिस्सा बना। हमने हर वो चीज़ दर्शाया जहाँ पे शिक्षा को सम्मानित होते हमने देखा।